आप देख रहे हो एडियो है और आज हम करने वाले हैं क्लास 10 लाइट चैप्टर के 10 ऐसे निमेरिकल्स जिस लेवल की निमेरिकल्स आपको बोर्ड एक्जाम में पूछे जाते हैं ठीक है तो आपको मैं एक चीज कहना चाहूंगा कि जो लोग बिना चैप्टर को पढ़े इस सिर्फ फॉर्मला यहां पर काफी नहीं होंगे निमेरिकल्स आल करने के लिए शुट आप सम बेसिक आइडिया ओफ रे डाग्रम साइंग कर्मेंशन वो सारी चीज़े होनी चाहिए ठीक है और जो चीज बहुत जादा रिक्वाइड है वो मैं आपको यहां दिखा रहा हू जूस लेंस फॉर्मला यहां पर क्या हो जता है यहां चुर्मला इसके बाद रहे लेंस वाले में माइनस है मिलर वाले में में प्लस है याद गैसे रखें जहां पर M for mirror है वहाँ पर M for minus नहीं है तो इसमें याद रखना इसके बाद अगर तुमको radius of curvature दिया है focal length अगर नहीं पता तो focal length is always half of radius जो आपको already दिया गया है काफी लोग जानते होंगे and also lens के लिए power of the lens, lens का power अगर निकालने को बोला जाए so power of lens is given by reciprocal of focal length पर याद रहे power का unit diopter होता है और उसके लिए focal length आपको हमेशा meter में लिखना होगा तो अगर आपको question में centimeter में दिया है तो पहले उसको meter में convert करना पड़ेगा divide by 100 and then you can, meter में use करोगे तब जाके power मिलेगा centimeter में इर गड़े डाल दिया तो answer यहाँ पर भी याद रहे कि जब भी आप ये formula यूज कर रहे हो सारी units same होनी चाहिए तो अगर ये centimeter ये centimeter में है तो ये भी आपका centimeter में आएगा ऐसा नहीं कि आप ये centimeter में use करें और ये centimeter में उसकत ये converted foliage करनी जरूरी होती है before implementing into the formula ठीक है जो भी आपकी values होगी इसके बाद याद रहे कि u object distance जो की majority of the times दिया होता है object distance जो है क्योंकि object को हमेशा left side में place कर रहे होते हैं lens या mirror से left side जो है as per the sign convention left side मतलब हम minus लेते हैं right तो object distance will always be negative यह always लिखा है तो यह बहुत अच्छे से ध्यान में आपको रखना है you can also try to take a screenshot here ठीक है यह जो पूरा दिया गया है formula के साथ so always वाले में चाहे lens हो चाहे mirror हो concave convex कोई भी हो object distance हमेशा negative ही लेना है question में नहीं दिया हो पर आपको लिना है focal length जो है focal length will be negative for a concave lens या mirror कुछ लोग को लगते हैं कि सर्व lens mirror के अला लग हो नहीं focal length हमेशा negative होगा concave के लिए चाहे lens हो चाहे mirror हो focal length हमेशा positive होगा convex के लिए चाहे lens हो चाहे mirror हो सर यह कैसे याद रखे हैं या ठीक है ना convex का x देख लो और बस थोड़ा सा उसी को पलट दिया तो यह plus दिख रहा है होगे ना सर याद ओके सो focal length का sign इस प्रकार लेना है यह sign कोई भी sign आपको question में नहीं दिया रहेगा वो हमेशा normal number दिया होगा तो आपको plus minus समझना है यहां भी बहुत बच्चे फस्ते हैं refractive index light जो है अगर एक medium से मालो medium 1 से medium 2 में जा रहा है मालो air से glass में जा रहा है सब्सक्राइब यहां पर ऐसे bend कर रहा है तो यहां पर this is speed of light in the first medium सब्सक्राइब सी 2 is the speed of light in second medium angle of incidence जो है वो i है angle of refraction जो है वो r है angle कैसे निकालते है normal से जो incident रे angle बनाएगा वो angle of incidence है और normal से जो this is normal normal से angle of refraction refracted रे जो angle बनाएगा उसको r angle of refraction कहते है सो अगर में को refractive index of the second medium with respect to the first medium निकालना है n21 निकालना है तो n21 is given by the Snell's law के हिसाब से law of refraction के हिसाब से sin i by sin r ठीक है trigonometric term का ratio sin i by sin r is giving you the value of refractive index of the second medium with respect to first speed of light के terms में भी है this n21 can also be obtained by c1 by c2 और इसके इलावा अगर तुमको absolute refractive index पता है कि इसका refractive index n1 है इसका absolute refractive index n2 है so the n21 can also be obtained by n2 by n1 तो पहले है वन बाद में है यहां पर भी तू पहले है वन बाद में है और इसके अलावा अगर तुमको refractive index of first medium with respect to second पता है n12 पता है तो बस one upon यानि reciprocal करोगे उसका तो you'll get the value of n21 इसके अलावा अगर तीन mediums दिये हैं in that case what you do is m13 मालो तुमको निकालना है तो असान है क्या करना है देखो इसको याद रटनी की जरूरत नहीं है इसमें क्या करोगे जो पहले लिखा है और जो second लिखा है वो धियान रखो जो पहले लिखा है उसको first position पे लिखोगे जो second लिखा है उसको आप आप आखरी position पे ल diamond with air अगर air के respect में दिया हुआ है and refractive index of air with diamond ठीक है इसको multiply कर दोगे you'll get this value okay magnification is equal to h dash by h size of image by size of object एना कितना वो जो image है वो object के हिसाब से कितना बड़ा या किस factor से छोटा हुआ है ठीक है उस हिसाब से gives that gives the value of magnification अगर magnification 2 है मतलब image जो है वो दोगुनी size का है अगर magnification 3 है तो image मतलब 3 गुने size का है अगर magnification 0.5 है तो image क्या है object से आधी size का है ठीक है तो यह आपको पता होना चाहिए magnification given by h dash by h and lens और mirror के इसाब से अगर v और u के terms में तुमको लिखना है तो magnification निकाल सकते हो magnification can also be given by minus v by u for mirror and plus v by u for lens सब्सक्राइब माइनस प्लस यहां confuse कर सकता है तो इसके लिए आप m3 याद रखो तो m3 का मतलब mm ठीक है यह mixed martial art नहीं है यह mm का मतलब है magnification वाली formula में minus आता है mirror वाली case में m4 magnification m4 minus m4 mirror वाली case में पर वो यहां पर उल्टा है यहां पर m वाले case में minus नहीं यह इदर प्लस है तो यह तुमको दिहान रहेगा ओके इसके बाद lens के लिए v by u normally ठीक है अच्छा magnification से क्या क्या बाते पता लगती है अगर तुमको बोला है find the position nature and size of the image तो position तो तो तुम इससे निकाल लोगे lens या mirror formula से nature and size के लिए तुमको क्या करना पड़ेगा you will have to find this magnification value magnification का value तुमको plus या minus positive या negative कोई number मिलेगा अब plus या minus sign से क्या पता लगता sign से पता लगता दुमको nature या दखना sign से क्या पता लगता है single लिख दिया sign से पता लगता है nature nature of the image एक और यह magnitude यह जो number है इस number से पता लगता है क्या size of the image तो अगर साइन माइनस है तो मीनस का मतलब इंवर्ट इंवर्टेड नीचे की तरफ बना है और इंवर्टेड हमेशा रहेगा तो माइनस अगर यह इक्वल टू वन है मतलब image बिल्कुल object की size का है, यह ratio कब वन आएगा, जब यह दोनों value same है, तो बिल्कुल image जब object की size का है तो n विल बी 1, अगर image जो है वो object से छोटा है, diminished है image, तो उस case में n जो है less than 1 आएगा, 0.5, 0.75, 0.2, ठीक है, and enlarge यह आफिर magnified image कब होता है, when the value of n is greater than 1, जैसे 2, 3, 1.2, 1.4, 2.5, whatever, number greater than 1, तो यहाँ बना बच्चे कुछ बच्चे confused होते हैं, sir, magnification माले लो, अगर मेरा minus 2 आया है, तो इसका क्या मतलब है, minus का मतलब तो sir, real inverted होगा, और 2 का मतलब, minus 2 का मतलब तो यह smaller than 1 है, क्योंकि minus 2 है, नहीं, SMS, sign को अ 2 जो magnitude है, it is greater than 1, तो ऐसे में क्या होगा, enlarged images, या फिर आप यह कह सकते हो, 2 times enlarged images, तो sign और number को अलगलग treat करना है, okay, coming to the, सवाल number 1, तो आपके सामने पहला सवाल है, rule यह है, हमेशा pause करो, solve करो, ठीक है, इतना कोई मुश्किल नहीं है, pause करो, solve करो, and फिर तो match कर लेंगे, त लिए आईए, तो यहाँ पर, an object is kept at a distance of 100 cm from the lens of power minus 4 diopter, तो यहाँ पर याद रहे हैं, object at a distance, object distance दिया है, यानि u की value दिया है, मैंने बोला, object distance हमेशा negative होता है, पढ़ा हमने, so this is minus 100 cm, और इसके बाद lens बोला है, तो lens बोला है, तो यह lens formula लगेगा, lens formula लगेगा, what is the lens formula, 1 by f is equal to 1 by v minus 1 by u, ठीक है, off power, power दिया है, तो focal निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, तो focal length रहे होता है, 1 by p हो गया, so what is that, 1 by minus 4, कितना होता है 1 by 4, 0.25 होगा, minus 0.25 होगा, पर that is meter, क्योंकि यह diopter में है, तो इससे क्या आएगा, meter आएगा focal length, अब यह focal length, हम क्यों निकाल रहे है focal length, because हमरे formula में, हमको यू पता लग गया, जो अरड़ी दिया हुआ है, और v निकालना है हमको, calculate image distance, तो यह calculate करने के लिए, आपको यह भी पता होना चाहिए, ठीक है, तो what you will do is, कई लोग क्या करेंगे, 1 by F, directly minus 4, put कर देंगे, बढ़ आपको याद रहे है कि वो meter में आएगा, तो पहले centimeter करना जरूरी है, तो minus 0.25 का मतलब कितना हुआ, minus 25 centimeter, क्या कि हमने इसको multiply by 100, तो आगे आपका centimeter में value आगई, अब इसको हम यहाँ पुट कर लेंगे, so that is, 1 by minus 25 is equal to 1, इससे क्या बतला का focal length आपका minus है, तो बताने के जरूरत नहीं पड़ी कि यह कौन सा lens है, आपको सीरह यहाँ पर दिया, यह focal length minus में आगे आपका, so 1 by V and this is minus 1 by U, U कितना है सर, भूल गया, U है, minus 100, तो पुट कर लो यहाँ पर बेटा, यह हो जाएगा, minus 100, सर, यह minus minus plus हो गया, यह 1 by V, plus 1 by 100 हुआ, और यहाँ पर 1 by minus 25 है, अब इसको क्या करो, हमको V निकालना है, वैसे भी इसको इधर लिया, so minus 1 by 25, यह plus फिर आखे यहाँ minus हो गया, minus 1 by 100 is equal to 1 by V, सही बात है, अब इसको हम क्या करेंगे, keros multiply कर लेंगे, ठीक है, तो keros multiply यह through out minus से, कर लो, क्या ही दिक्क्त है, minus को ले जाओ, वहाँ पर तो यह हो जाएगा 1 by 25 plus 1 by 100 is equal to minus 1 by V कर सकते ना ऐसे कर सकते हैं यह नहीं को पता ना मैंने minus common ले लिए उदर भेज दिया और यह multiply by 4 divide by 4 ताकि भी denominator same कर दिया मैंने तो यह हो गया minus 1 by V is equal to 4 by 25 plus sorry 4 by 100 ना 4 by 100 ओंदेर आप अपने साब से कर सकते हो by 1 by 100 कितना हो गया यह this is 5 by 100 हो गया है ना 4 plus 1 5 हो गया नोटर सेम है तो और यह minus 1 by V okay 520 जा होता है वी की value कितनी आ गई minus 20 centi got the answer ताल यहां सही है भाई मैंको पता होगा maximum लोग का यहां पर सही है होगा ठीक है इसके बाद जिन्होंने यहां पर सिली मिस्टेक नहीं किया होगा तो कि अगर मैं भी कही मिस्टेक करता हूं तो तुम बताया करो भाई यह दारेक्ली हम कर रहे हैं से ओके सो अगला है डायकली मतलब यहीं पर शूट कर रहे हैं यहीं पर हम साल कर रहे हैं लाइट एंटर्स भाई साब पॉस्ट करना भूल गए गया पॉस्ट करो सॉल करो यार इसा नहीं करने का स्पून फूटिंग नहीं चलता है वाई मालमाना कॉंपिटेंसी हैना तो क कितना दिया है 2.42 ठीक है काल्कुलेट इसीड ओफ लाइट इस स्पीड ओफ लाइट इस गिववन तो तुमको यहां पर क्या दिया है तुमको शी वन दिया हुआ है कितना थ्रींटू टेंट राइस तू एट मेटर पर सेकेंड तुमको चीटू निकालना है और एर इस ऑल तो यहां पर क्या करना पड़ेगा सर्फ फार्मला यूस करना पड़ेगा रिफ्राक्टिव इंडेक्स of 2 with respect to 1 is c1 by c2 speed of light in 1st by speed of light in 2nd हमारा 2 क्या है हमारा diamond diamond with air is equal to speed of light in air by speed of light in diamond so this is 2.40 is equal to ca that is 3 into 10 to the power 8 meter per second by cd and speed of light in diamond अब इसको इधर लिया हो इसको यहां ले जाओ so cd will be equal to 3 into 10 to the power 8 by 2.42 2.42 को लगब 2.5 लेओ solve करके देओ कितना आ रहा है so this will be around 2.5 होगे ना multiply divided by 10 कर देओ कितना है गा 30 by 25 5 5 6 5 6 5 1 5 5 2 10 1.2 हो है ना 1.2 into 10 to the power 8 meter सरी इतना अप्रोक्षिम चलेगा के चलेगा नहीं तो इसको दस नंबर मिलने वाले आगे देखते है यहां पर next question is right here the absolute refractive indices of glass and air are 4 by 3 and absolute refractive index मतब N पहले दिया है इसका glass का और दूसरा है na sorry water absolute refractive index आपको glass का भी दिया हुआ है और water का भी दिया हुआ है कितना दिया है इसका दिया है 4 by 3 इसका दिया है 3 by 2 है na respectively respectively का मतला पता है ना पहले वाले का पहला वाला दूसरे वाले का दूसरा वाला इस the speed of light in glass यानि कि c g दिया हुआ कितना 2 into 10 to the power 8 meter per second calculate the speed of light in vacuum and that in water speed of light in vacuum भी निकालने को बोला है और sorry speed of light in water भी बोला हुआ है water नहीं होगा यहां पर यह होगा तुमको glass का value दिया है ना हाँ ठीक है speed of light in water भी पूछाया ओके शरकाई से करेंगे सोचो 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 कौन सा formula आएगा speed of light वाले formula आएगा ना देखो glass का दिया हुआ है हम पहले water का निकाल लेता है ठीक है so refractive index of refractive index of मालो उपर हमने water assume कर लिए नीचे glass assume कर लिए ठीक है ऐसे भी कर सकते हो वैसे तो और air के vacuum case आप से भी कर सकते हो चलो vacuum case आप से करते हैं पहले vacuum और निकाल देखें यह भी कर सकते हैं आसे you can do it pause करे solve करो पहले है okay so मालो उपर vacuum है और नीचे है ग्लास है ना क्योंकि ग्लास को अप्टेन अभी तो नीचे ग्लास है और light जो है वो आई से आई आई से बेंड हुए right speed of light and vacuum निकालना है हमको c v हमको नहीं पता speed of light and glass दिया हुआ है कितना 2 into 10 to the power 8 meter per second right और absolute refractive index तुमको दिया ही है ना ग्लास का अब्सक्राइब कितना दिया है 4 by 3 so we know that N21 यानि कि यहां पर NG वाक्यूम है तो वी लिखो या मत लिखो वही absolute refractive index ही होगे नो पर वाक्यूम जब रहता है तो उसको absolute refractive index बोलता है हाना मतलब refractive index और glass with respect to nothing so that is c1 by c2 यानि cv by cg right तो अभी solve कर सकते हों कि नहीं value डालतो नहीं यहां पर कितना है 4 by 3 is equal to cv निकालना है अपने को cg दिया है 2 into 10 to the power 8 meter per second right इसको इधर ले लिया so 4 by 3 into 2 into 10 raise to 8 is speed of light in vacuum अब एक बार आपको speed of light in vacuum पता लग गई तो आप क्या करो उपर vacuum ले लो नीचे glass ले लो ठीक है and again doing the same thing cv by cg to refractive index of glass will be equal to speed of light in vacuum by speed of light in glass अब तुम्हारे पास ये वाली value भी दी है यहां से उठा कर डाल दो ठीक है ये वाला हमने एक मिनट एक मिनट हमको water का निकाला ना water एक मिनट so this is this is this is water पराबर ये हो गया cw this is your water यहां पर निकलेगा nw ठीक है put होगा water का value so the value will be this ये पुट कर दोगे और cv तुमने यहां से निकाल लिया होगा तो you can easily obtain the speed of light in comment करके answer बताना अल्राइट ये तो करना पड़ेगा भाई साब comment करके answer बताया करवा इससे हमको प्रेज़ना मिलती है वीडियो बनाने की और नेक्स कौन सी चीज से होगी because तुम जब बताओगे कि भाई next हमको इस चीज की जरूरत है फिलाल तो अब उससाब से चीज़े बनाएंगे sorted simple भाई है कि नहीं आगे while sipping some lemonade भाई साब ये तो नीवू का शर्वत पी रहा है lemonade with a straw ठीक है भाई बड़ा ही sophisticated आदमी है हम तो ऐसी पी जाते है Ronit observed that straw looked bend अच्छा ठीक है straw जो है bend दिख रहा है lemonade में when he seen from the side he could guess that it was due to the bending of light or refraction refraction के वे से हो रहा है of course हमको पता है the figure shows the ray of light as it travels from medium A to medium B ठीक है देको नीचे medium है दिया है यहां से यहां जो है light ऐसे bend कर रही है okay the refractive index of medium B relative to medium A is मतला हमको क्या निकालना है N B A refractive index of B with A पूछा है और यहां कुछ values भी दिये तो आपको याद रहा है कि यहां पर second medium कौन है light यहां से यहां जा रहा है this is the second medium and this is the first medium तो यह यह आपका normal है right this is the normal अगर यह normal है तो इसका मतलब क्या हुआ sir इसका मतलब यह हुआ कि यह incident ray है this is incident ray तो यह angle of incidence i की value 60 हो गई और यह normal के हिसाप से जो refracted this is refracted ray r की value 45 तो बस sign i by sign r कर दो and a sign i by sign r that is sign of i कितना है 60 by sign of 45 कितना है r कितना है 45 तो यह निकल जाएगा न यार sign 60 is root 3 by 2 sir by sign 45 is 1 by root 2 sir okay so this will be root 3 by 2 into root 2 by 1 and divide by 1 by root 2 into 2 करेंगे दो उल्टा हो जाएगा अब यह 2 को क्या लिख सकते हो भाया root 3 into root 2 और नीचे क्या होगा 2 को लिख सकते हो root 2 into root 2 ब्राबर 1 तो बनी है ना root 2 into root 2 ही होता ना यह cancel हो गया so what is the answer sir refractive index of b with respect to a is root 3 by root 2 ऐसे तो यह answer भी चल जाएगा है ना unit तो कोई होती नहीं है इसकी पर अगर तुम मैस्वड़ा पढ़ते हो तो root 3 की वैल्यू समय 1.73 होता है root 2 का वाल्यू 1.414 होता है मत करो उतना जाला उतना नंबर नहीं मिलने वारे बाबा आगे देखते हैं अगर तो फिर वहां पर options होता है तो वहां पर तुम guesses लगा सकते हो नेक्स्ट अगें pause solve कर लो भाई कर लो जिंद्गी बन जावे है क्या दिया है a slide projector has a convex lens ठीक है वह या projector दिया हो यह समझ में आ गया projector दिया है और आपको पता है कि projector में कौन सा lens होता है Convex lens सा होता है और इसमें slide रखा रहता है और उसी का जो image है वो सामने की तरफ screen पर प्रदरश्यत हो रहा होता है यह तो पता है अपने को ठीक है या अचाए कंवेक्स लेन्स का फोकल लेंदल भी लिए है तो ये साथ होता है और कियूंता है कि जिनको नहीं पता, okay. So, यहां पर the slide is placed upside down 21 cm from the lens. Slide मतलब object हो गया. So, और object इसने हमेशा negative होता है. Minus 21 cm. How far should the screen be placed? So, screen गहां पर रखा जाएगा कि शार्प इमेज बने है? So, screen तो वहीं place किया जाएगा, जहां पर image बन रहा है. यानि कि image distance हमको यहां पर पूछा हुआ है. If it is a lens, तो हम यहां पर lens formula यूज कर रहे होंगे. Which is 1 by f is equal to 1 by v. क्या आता है? Minus 1 by u. All right. So, 1 by 20 is equal to 1 by v. Minus 1 by u कितना है? Minus 21. ठीक है? So, 1 by 20 is equal to 1 by v. Plus 1 by 21. ऐसा ही हमने सवाल अभी जाएगा था. आप इसको इदर लियाओगे. तो यह plus का फिर हो जाएगा. Minus. Now you just need to solve for the value of v. और centimeter में तुमारा answer आ रहा होगा. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. सबका answer आपको. जो जो मैंने नहीं बताया है answer. वो आपको निकालना है. And let us move to the. और जिनको नहीं आया वो comment में देखेंगे answer मिल जाएगा. बहुत सारे बच्चे होते होते हैं, वो answer लिक रहे होते हैं. ठीक है? कोई नहीं लिख पाया है तो हम लिख देंगे. हम बता देंगे. ठीक है? Okay. और जिसने सारा solve कर लिए ना वो लोग लिखेंगे answer हैं. इसे बाखे लोग भी help करना जुरूर ही है. 4.5 cm needle is placed. needle नियों object हो गया. Place 25 cm away from a convex mirror. ठीक है? Mirror formula use होगा. 1 by mirror formula 1 by f is equal to 1 by v plus 1 by u. ठीक है? Convex mirror है तो याद रहे. Needle is placed. Needle की size दिया है, याद है size of object. कितना? 4.5 cm. उपर रखा जाता है, इसलिए plus के plus लिया है. ठीक है? Object हमेशा उपर रखते हैं. H जो हमेशा positive होता है. कोई भी case हो. Place 20 12 cm away from a mirror. So, यहाँ पर 12 cm away याद है object distance दिया है. Object distance always negative होता है. तो minus 12 cm. ठीक है? Convex mirror of focal length. Convex का मेंशा प्लस लिखते हैं. तो convex का focal length प्लस में आ जाएगा कितना? 15 cm. Give the location of image. यादि कि हमको पुछा है भी है, image जिससे निकाल दो, ज़्यादा tension नहीं है. And magnification भी निकालना है. भाई, formula है अपने पास. एक तो यहाँ से निकल जाएगा. प्लस हो जाएगा. So, 1 by 15 plus 1 by 12 is equal to 1 by V. सही है? कहीं में गलत कर रहों हो, तो बताना भी है. So, 12. Safe होता है, बोलना यार. नहीं तो क्या है ना फिर? जज्जमन मानना शुरू कर देते हैं. कहीं गलती हो गया है. गलत बाद हैं. 12 is equal to 1 by. कितना हो गया है, सरी है? सरी हो गया, 27, 27, by 15, 10 जा 150, और 30 में गलता है, 180. तो यह हो गया, 180. तीन के टोल में आता है, 3, 9 जा 27, और 3, 60 जा. 3, 3 जा 9, और 3, 20 जा. ठीक है? यह 1 by V हुआ. तो V कितना हो गया? 20 by 3. 20, solve करोगे, 3, 60, 18, यहनी 6.67 कहीं आ रहा होगा, right? cm. यह तुमारा V हो गया. बराबर है? अभी क्या निकालना? Magnification. कौन सी बड़ी बात? बड़ी बात नहीं है. Magnification. How can we obtain the magnification? Magnification is equal to, क्या होता है, सर? Magnification is equal to, सर मिर॥ यह है, minus V by U. ठीक है? So, minus of V कितना है? V अपने यह में डालना, यह डालना, इसली solve होता है. So, minus of 20 by 3. यह V है. By U के value कितनी है? साइन के साथ डालो. Minus 12. बराबर है? Yes. तो अभी यह minus minus तो कट गया. Magnification is equal to, 20 by 3, into, यह 12 by 1 है, into करेंगे तो 1 by 12. बराबर है? Yes, sir. 210 जा, 26 जा, कितना हो गया? 10 by 6 जा, 18. तो यह answer कर लें? 5 by 9. और solve कर सकते हो. ठीक है? 5 by 9. पॉइंट में जो answer आ रहा है, वो तुम्हारा magnification होगा. Magnification के भी को unit? नहीं होती. Same, similar terms का ratio है. Right? अगला देख लें यहांपर, an object of height, 5 cm. यानि कि, अच्छा, पिछले वाले सवाल में, object की height use नहीं हुई है. तरहोत नहीं पड़ी. वहां पर exact height of image नहीं पूछा था, पूछा था, तो हम solve करते हैं. object of height, object हमेशा हम उपर तरफ लेते हैं, तो हमेशा प्लस में होता है. इस place perpendicular to the principal axis of concave lens. यह lens है, ठीक है, और focal length. Concave है, तो हमेशा negative में होता है, 10 cm. If the distance of object from the optical center, यानि object distance दिया हुआ है, which is always taken negative, तो minus 20 cm, determine the position, nature, and the size of the image formed. यानि कि हमको यहां पर V निकालना है, nature बताना है, और क्यूंकि H दिया हुआ है, तो exactly हमेशा भी निकाल पाएंगे. तो यह सब चीज़े अपने को बतानी है. So, सबसे पहले, क्या दिया है, lens है कि mirror है, sir, lens है. तो lens formula use क्या होगा, sir? 1 by f is equal to 1 by v, minus 1 by u. 1 by f, यानि 1 by minus 10, and see this, right? is equal to 1 by v, जो अपने को निकालना है, minus 1 by u is minus 20, बड़ावर है, यह minus minus इधर plus हो गया, इधर आया, फिर minus हो गया. So, 1 by minus 10, minus 1 by 20, समझ में आया है, कैसे? minus minus is plus, फिर इधर आया, तो minus हो गया, is 1 by v, सब माइनस नियाल से उधर फैंक दिया, so, 1 by v negative हो गया, और यह हो गया, 1 by 10 plus 1 by 20, into 2, into 2, कितना हो गया, 2 plus 1, 3 by 20 हो गया, 3 by 20, minus 1 by v, 3 by 20 है, तो यानि, v की वेल्यू कितनी हो गया, minus 20 by 3 हो गया, इसको भी solve करेंगे, कितना आएगा, 6.67 negative में, यह तुमारा आया, v का वैल्यू, अब ही हमको क्या पुला गया है, nature, तो sir, nature निकालने के लिए, कि हम h निकाल लेते हैं, ज़िए यह वैसे भी, ठीक है, so वैसे ही पता लग सकता है, अब अब अन्माग्निविकेशन, माग्निविकेशन इक्वल टो, h-by h, and it is also equal to, for a lens, v by u होता है, बढ़ा आप अना, mirror होता हो, minus v by u, so h-by h, h-ki value कितनी है, 5, is equal to v, minus 20 by 6, sorry, minus 20 by 3, and by u, u कि value कितनी है, minus 20, minus 20, ठीक है, to h-by 5 is equal to, minus 20 by 3, into, यह minus 20 by 1 है, यह हो जाएगा, 1 by minus 20, minus minus cancel हो गया, 20 to 20 cancel हो गया, 1 by 3 है, h- कितना हो जाएगा, h- will be 5 उदर जाएगा, 5 by 3 हो जाएगा, ठीक है, अब यह क्या आया, प्लस में आया, प्लस का मतलब क्या होता है, erect, virtual and erect image हो गया, यह nature हो गया, and this is the size, solve कर लो, 3, 1s are 3, and 3, 6 are 18, 1.3 something आरहा, ठीक है, check it, इसके बाद आगे, अगला सवाल, देखते जाओ, भाई, देखते जाओ, ठीक है, pause करो, solve करो, फिर देखो, a student wants to project the image of a candle flame on a screen, 60 cm away from it, तो candle frame का image दाना है, image कहां फाउना चाहिए, 60 cm बेए, image distance दे दिया है, तुमको, ठीक है, wants to project image of candle on the screen, in front of a mirror, तो आपको यह पता होना चाहिए, अगर कोई mirror के बारे में जिकर नहीं है, लेकिन यह बोला है कि उसके front में screen पे, screen पे कैसा image बनता है भाई, screen पे जो image बनता है, वो मेंशा real inverted, real image होता है, तो यानि, real image अगर form करना है, तो इसका मतलब है कौन सा mirror होना चाहिए, concave, क्योंकि ना तो plane mirror real image form करता है, और ना ही convex mirror real image form करता है, तो screen पे image इमेज सिर्फ concave mirror form कर सकता है, lens में सिर्फ convex lens form कर सकता है, ठीक है, lens की फिलाल बात ने करें, यहां mirror की बात करें, mirror वाले case में, इसमें सिर्फ और सिर्फ आपका concave mirror ही, यह काम को अंजाम दे सकता है, ठीक है, तो यानि की, in front, कितना 60 cm in front, तो 60 cm in front, front मतलब वही left side में, तो यानि तुमारा V भी कहां है, left में ही है, तो minus 60, so this is minus 60 cm, ठीक है, by keeping the flame at a distance of, यानि object का भी distance दिया है, यानि object is always negative है, तो यह 15 cm, पतलब यहाँ पर कहीं object रखा हुआ है, ठीक है, so this is your U, which is minus 15, यहाँ हमेचे negative है, minus 15 cm, ठीक है, and since it is a mirror, you'll use the mirror formula, अगर required होगा, तो 1 by F is equal to 1 by V, plus 1 by U, ठीक है, क्या पुछा है, यहाँ पर, write the type of mirror, वो तो आपनने बता दिया है, सीधे सीधे concave mirror, क्यूंकि concave mirror ही real image form कर सकता है, क्यूंकि यहाँ पर real image form होआ है, find the magnification, थोड़ा से देखो, अलग तरह से सावल पूछा है, find the magnification of image produced, तो magnification भी अपने को निकालना होगा, and उसके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं, क्यूंकि mirror के लिए magnification is equal to minus V by U, and that is minus of V कितना है, minus 60 by U कितना है, minus 15, यह cancel होगे, minus minus, फिर भी एक minus बचा है, 15, 4s are 60, magnification is equal to minus 4, यह अपने निकाल दिया, तो यह आगया, minus 4, ठीक है, what is the distance between the object and its image, object और image के वीच मैं distance किरना है, वो दो तो मैंसे भी measure कर सकते हो, कि भाई यह 15 पर बना हुआ है, और यह 60 पर तो यह gap कितना हो गया, 60 minus 15, यह ना, same side में सीधा minus कर लेंगे, 60 minus 10 is 50 minus 5 is 45, तो 45 cm का gap है, so the answer is 45 cm, इसके बाद ड्राव दी रेड़ आगर हम भाई बना लो ना, कि अधिकर है, इसमें स्क्रीन में जो अधनी सिर्व इमेज दिखा देना, ठीक है, और अगर तुम को चलिए, तो भाई focal length भी निकाल के बता सकते हो, focal length निकाल लोगे, तो यूपन अल्सो, imagine कि कौन सा वाला condition यहां पर हो गया, ठीक है, और radius 3 meter है, focal length कितना हो जाएगा, radius का half होता है, ठीक है, so focal length is equal to, and convex का plus महीं होता, so this is plus, उसका half हो जाएगा, 1.5 meter, ठीक है, if the bus is located at 5 meter, यानि object distance, उस automobile से, कितनी दूरी पर, उस mirror से, कितनी दूरी पर है, 5 meter पर, पीछे की तरफ दिखिया, आप ऐसे, so, ये तुमारा image distance हो गया, minus 5 meter, ठीक है, अच्छा, find the position, nature and size of the image form, तो mirror है, तो mirror formula, use हो रहा होगा, 1 by f is equal to, 1 by v, plus 1 by u, so that is, 1 by f, जो है, वो तुमको 1.5 दिया हुआ है, is equal to 1 by v, निकाल लेंगे, आपन 1 by u दिया हुआ है, minus 5, तुम बोलोगे, सब सेंटीमीटर में क्यों नहीं लिखा, यहां पर, दोनों meter में दिया है, answer भी meter में आजाएगा, same unit system में करना है, तो भाही आजाएगा, directly अब, so, ये minus 5 इदर आखे, प्लस 5 हो जाएगा, 1 by 1.5, plus 1 by 5 हो गया, 1 by v, परावर है, multiply दिवैडर पर 10 गर दो, 10 by 15, is equal, plus 1 by, इसको भी same करना, denominator, into 3, into 3, 15 हो जाएगा नहीं यहां पर भी, so, 3 plus 10 is, 13 by 15, is equal to 1 by v, v is equal to, 15 by 13, if needed, solve कर लिए ना, cm तुमारा answer, sorry, cm नहीं यहां पर किसमें आएगा, सब मीटर में तो यह, मीटर में आरा होगा, यह हो गया अपना position, nature and size के लिए क्लिए क्लिए क्लिए, सर, magnification निकालेंगा, magnification for a mirror, is minus v by u, minus v by u, so, that is minus of, v लिख दे 15 by 13, 15 by 13, upon, what is the value of u, by 13 into 5 by 1 है, इदर हो जाएगा 1 by 5, 5, 3s are 15, so, magnification is equal to 3 by 13, ठीक है, plus है, plus का मतलब virtual erect, ठीक है, और solve कर लो, less than 1 आ रहा है, diminished image यहां पर form होगे, solve the answer, ठीक है, क्यों हो गया अपना, इसको solve, okay, one more सवाल, और यह थोड़ा सा अलग सवाल है, जरा ध्यान दे, इसका formula मने आपर नहीं mention किया था, कि अगर तुमको दो lenses हो, किसी तरह के lenses हो, इसका focal length F1 है, इसका F2 है, combined focal length कैसे निकालते है, so, 1 by F1 plus 1 by F2 से, अगर तुमको power के terms में लिखना है, P1, P2, तो 1 by F तो P होता है, यह सीधे हो गया, P1 plus यह हो गया, P2 is equal to 1 by F, ठीक है, sorry, is equal to combined power P, तो यह तब रहेगा, जब lenses चिपके होएं, और यह कितने भी lenses के लिए होजकता है, 2, 4, 5, सब contact में आपस में, combined focal length के combined power इसे, निकाला जा सकता है, सवाल के आपुछा आपले वो देख लेते हैं, so two lenses have the power of this, what is the nature and focal length of the each lens, तो नेचर केसे निगलेगा, कौन से type का lens है, plus है, तो यह convex lens है, जैसा focal length का sign देगा, power का भी भी रहेगा, plus किसका focal length रहता है, convex का, minus है तो, concave, बराबर, और क्या बोला है, focal length निकालना है, तो focal length is, रहे सिप्रोकल of power, तो 1 by 2 हो गया, so focal length, meter में हैगा, 0.5 meter, इस वाले है, कितना हो जाएगा, focal length, 1 by 4, negative में, 4, multiply बेट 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 बेट, ठीक है न, कितना हो जाएगा, 0.25 न, 0.25, again, meter में, लेकिन यह माइनस साइन है, so focal length is, minus 0.25, और इसका, plus 5, plus 0.5, ओके, यह हो गया, what will be the combined focal length, if they are kept in contact, ठीक है न, यह F1 ले लो, यह F2 ले लो, दुनों contact में है, ओके, तो एक convex है, plus में, दूसरा concave है, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, so 1 by F is equal to, 1 by F1, plus 1 by F2, that is, 1 by 0.5, जो की plus में है, और यहां पर, 1 by minus 0.25, so, 1 by F, is equal to, multiply divided by 10 कर दो, तो यह हो जाएगा, 10 by 5, परावर है, plus, plus क्या minus हो जाएगा न, यह, minus है नहीं है यहां पर, multiply divided by 100 कर दो, यह हो जाएगा, 100 by 25, यह होता है 4 जा, और यह होता है 2 जा, 2 minus 4, so 1 by Focal Length is equal to, 2 minus 4 is, minus 2, okay, so Focal Length is equal to, कितना हो जाएगा, minus 1 by 2 हो गया, okay, which is, minus 0.5, और, और, हमने कहानी में लिखी थी, तो यह भी क्या आया, यह भी तुम्हारा, मीटर में, आंसर आ रहे है, और, तो, इसी के साथ, आज के समाचार समापत होते हैं, I hope कि आपके, आपके, मिजॉरिटी सवाल हो गए, हो गए तो अच्छी बात है, नहीं हुए तो, और ज़्यादा questions, practice करो, there are lot many numerical videos, हमको कौन सी चाहिए, जो भी बच्चे हैं, अपने अपनी डिमांड नीचे बताएं, so that उसके हिसाब से हम, contents का sequence बना सके हैं, ठीक है, बाबाई, and yes, all the best.